हेलो दोस्तों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel Amit study 11 पर स्वागत है। आज हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं SSC GD के लिए REASONING के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आइए इनको सॉल्व करते हैं। पहला क्वेश्चन है Coding/Decoding से। आइए इसको सॉल्व करने से पहले कुछ कोड देख लेते हैं। अल्फ़ाबेट में 26 अल्फ़ाबेट होते हैं, सभी का कोड सामने हमने लिख दिया है, आप लोग नोट कर लेंगे। जैसा कि ए का कोड 1, बी का कोड 2, सी का कोड 3 होता है। इसी प्रकार सभी कोड 26 तक हमने लिख दिया है। और जैसे कि हम लोग अपोजिट भी देख लेते हैं। ए का अपोजिट जेड होता है, बी का अपोजिट वाई होता है, सी का अपोजिट एक्स होता है, डी का अपोजिट डब्लू होता है, ई का अपोजिट we होता है, एफ का अपोजिट you होता है, जी का अपोजिट टी होता है, एच का अपोजिट एस होता है, आई का अपोजिट are होता है, जे का अपोजिट क्यू होता है, के का अपोजिट पी होता है, एल का अपोजिट ओ होता है। इसी प्रकार एम का अपोजिट एन होता है। प्रत्येक अपोजिट लेटर का योग जो होता है 27 होता है। जैसे कि 1 और 26 27, 2 और 25 27, 3 और 24 27, 4 और 23 27। इसी प्रकार सभी का योग जो आएगा 27 ही आएगा, 13 और 14 27। चलिए अपने क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन है पी आई पी ई को 16 91 65 लिखा जाता है, तो एस डब्ल्यू ए एन को क्या लिखा जाएगा? तो सबसे पहले हम लोग पी आई पी ई को कोड करते हैं। जैसे पी का कोड यहाँ से हम लोग देखेंगे 16 होता है, पी का कोड 16 हम लोग लिख लेंगे, और आई का कोड 9 होता है, और पी का कोड भी देखें 16 होता है, और ई का कोड 5 होता है। तो ये हो गया 16 9 16 5, सेम यही लिखा गया है 16 9 16 5, तो इसका कोड ही लिखा गया है। तो इसी प्रकार हम लोग एस डब्ल्यू ए एन का कोड लिख देंगे और वही आंसर हो जाएगा। तो एस का कोड होता है 19, डब्ल्यू का कोड होता है 23, ए का कोड होता है 1, एन का कोड होता है 14। यही इसका आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। यदि टी ई ई एन को 20 55 14 लिखा जाता है तो ई एन टी ई आर के लिए कोड क्या होगा? आइए हम लोग देखते हैं। इसका कोड लिख लेते हैं। टी का कोड होता है 20, ई का कोड होता है 5, एन का कोड होता है 14। तो यहाँ लिखा गया है 20 5 5 14, तो सेम कोड ही लिखा गया है। तो हम लोग ई एन टी ई आर का कोड लिख देंगे, यही आंसर हो जाएगा। ई का कोड होता है 5, एन का कोड होता है 14, टी का कोड होता है 20 और ई का कोड होता है 5, आर का कोड होता है 18। यही हमारा आंसर हो जाएगा।
आशा करते हैं आप लोगों को यह पैटर्न समझ में आया होगा। अगला क्वेश्चन है, यह नया पैटर्न है, यदि वी ई आई एल को पच्चीस बाईस के रूप में लिखा जाता है तो एम ई ई टी के लिए कोड क्या होगा। आइए सबसे पहले हम लोग इसको कोड कर लेते हैं। वी का कोड होता है बाईस, ई का कोड होता है पाँच, आई का कोड होता है नौ, एल का कोड होता है बारह। तो वी ई आई एल को पच्चीस बानवे के रूप में लिखा गया है। तो यहाँ पे कोड तो डायरेक्ट लिखा नहीं गया है, कुछ और ही इसमें पैटर्न चल रहा है। जैसे हम लोग देखते हैं बाईस का इकाई अंक जो है दो है, तो इसका दो इकाई अंक लिख लिए, और पाँच में इकाई अंक तो पाँच ही रहेगा, वो पाँच हो गया। और आई का भी कोड नौ था तो इसका इकाई अंक नौ ही रहेगा, और एल का कोड बारह था तो इसका इकाई अंक दो आ जाएगा। तो यही लिखा गया है पच्चीस बानवे। तो इसी प्रकार से हम लोग इसको कोडिंग करके इसका इकाई अंक लिख लेंगे और इसका आंसर आ जाएगा। तो यम का कोड क्या है तेरह, और ई का कोड है पाँच, और टी का कोड है बीस। तो हम लोग इसका इकाई अंक लिखेंगे, तेरह का इकाई अंक लिखेंगे तीन, और पाँच का इकाई अंक तो पाँच ही रहेगा, और पाँच का इकाई अंक पाँच ही रहेगा, और बीस का इकाई अंक जीरो रहेगा। तो इसका आंसर आ जाएगा पैंतीस पचास, यही इसका आंसर आएगा। आशा करते हैं यह भी पैटर्न आपको समझ में आया होगा। अगला क्वेश्चन है, यदि एम ई एल टी को बारह इकतालीस ग्यारह नौ लिखा जाता है तो टी I M I D को क्या लिखा जाएगा। आइए सबसे पहले इसकी कोडिंग कर लेते हैं। तेरह, आइए सबसे पहले इसकी कोडिंग कर लेते हैं। यम, यम का कोड होता है तेरह, ई का कोड होता है पाँच, एल का कोड होता है बारह, टी का कोड होता है बीस। एम ई एल टी को बारह इकतालीस ग्यारह नौ लिखा गया है और इसका कोड हम लोग लिख लिए हैं तेरह इक्यावन बाईस जीरो। तो यहाँ पे समझ में ये आ रहा है कि एम का कोड तेरह होता है लेकिन यहाँ पे बारह लिखा गया है, तो इसमें एक माइनस कर दिया गया है। तो तेरह में एक माइनस करेंगे तो आ जाएगा बारह। इसी प्रकार ई का कोड पाँच है, पाँच में से एक माइनस करेंगे तो चार आ जाएगा। इसी प्रकार एल का कोड बारह है, बारह में से एक माइनस करेंगे तो ग्यारह आ जाएगा। इसी प्रकार टी का कोड बीस है तो बीस में से एक माइनस करेंगे तो उन्नीस आ जाएगा। यही लिखा गया है। इसी प्रकार हम लोग टी I M I D को कोडिंग करके उसमें से एक घटा देंगे, आंसर आ जाएगा। तो टी का कोड होता है बीस, आई का नौ, एम का तेरह, आई का नौ, डी का चार। सभी में से एक एक माइनस करेंगे तो बीस माइनस एक उन्नीस, नौ माइनस एक आठ, तेरह माइनस एक बारह, नौ माइनस एक आठ, चार माइनस एक तीन। यही आंसर होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। यदि एन ई ए टी को तेरह चालीस उन्नीस लिखा जाता है तो L E A R N के लिए कोड क्या होगा? सबसे पहले हम लोग इसकी कोडिंग करते हैं। एन का कोड होता है चौदह, ई का कोड होता है पाँच, ए का कोड होता है एक, टी का कोड होता है बीस। यहाँ पे एन दिया गया है, एन का कोड चौदह होता है, यहाँ पे तेरह दिया हुआ है। इसमें ऊपर वाला ही पैटर्न फॉलो कर रहा है। इसमें से हम लोग माइनस एक करेंगे तो तेरह आ जाएगा और पाँच में से माइनस एक करेंगे तो चार आ जाएगा और एक से माइनस एक करेंगे तो जीरो हो जाएगा और बीस में से माइनस एक करेंगे तो उन्नीस आ जाएगा। तो यही आ रहा है यहाँ पे। तो इस प्रकार हम लोग L E A R N का कोड लिखकर उन उसमें से एक माइनस कर देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। एल का कोड होता है बारह, ई का कोड होता है पाँच, ए का कोड होता है एक, आर का कोड होता है अठारह, एन का कोड होता है चौदह। सभी से माइनस एक करना पड़ेगा हम लोगों को। बारह से माइनस एक करेंगे ग्यारह रह जाएगा, पाँच से माइनस एक करेंगे चार हो जाएगा, एक से माइनस एक करेंगे जीरो हो जाएगा, अठारह से माइनस एक करेंगे सत्रह रह जाएगा और चौदह से माइनस एक करेंगे तो तेरह रह जाएगा। यही हम लोगों का राइट आंसर है। आशा करते हैं यह भी पैटर्न आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा। अगला क्वेश्चन है, यदि सी बराबर चौबीस, ई वाई ई बराबर छियालीस, तब एफ ओ एक्स बराबर क्या होगा? यहाँ पे दूसरा पैटर्न लग रहा है, जैसे कि सी बराबर चौबीस दे रखा है तो सी का अपोजिट होता है एक्स, एक्स का कोड होता है चौबीस, तो वही दे रखा है ये। यहाँ पे देखो सी का अपोजिट एक्स है ना, तो हम लोग ई वाई ई का अपोजिट निकालेंगे तो ई का अपोजिट होता है वी, वाई का अपोजिट होता है बी और ई का अपोजिट we. तो इसका कोड करेंगे तो बाईस और बी का कोड हो जाएगा दो, वी का कोड हो जाएगा बाईस। सबको ऐड कर लेंगे आपस में, बाईस दो चौबीस और चौबीस और बाईस छियालीस, तो इसके मतलब ये छियालीस निकल के आ रहा है। अब हम लोग एफ ओ एक्स का अपोजिट निकालेंगे तो एफ का अपोजिट यू होता है, ओ का अपोजिट एल होता है, एक्स का अपोजिट सी होता है। इसको कोड करेंगे अब। यू का कोड होता है इक्कीस, एल का कोड होता है बारह, सी का कोड होता है तीन। इसको ऐड कर लेंगे आपस में तो बारह तीन पंद्रह और पंद्रह इक्कीस छत्तीस का राइट आंसर आ जाएगा छत्तीस।
आशा करते हैं यह भी पैटर्न आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा। आप लोगों को क्लास अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा। Thank you.